Hello friend, welcome to my channel. आज मैं आपको फ्लावर बनाना सिखाऊंगी। फ्लावर किस तरीके से बनाए जाते हैं, उस चीज़, उसके लिए क्या-क्या चीज़ यूज होती है, अब मैं आपको सिखाने जा रही हूँ। मैंने ये ऊन लिया हुआ है और एक कैंची ली हुई है और अब मैं इसको अपने हैंड पे बना के सिखाऊंगी किस तरीके से, बहुत इजी तरीके से ये बनाना सिखाऊंगी किस तरीके से फ्लावर बनाया जाता है। देखिए, मैंने मेरे वन टू दो फिंगर लिए हैं इस तरीके से और इस धागे को इस तरीके से फिंगर पे, इसका फिंगर पे इस तरीके से घुमाना है, ऐसे, फिर ऊपर से, फिर नीचे से, इस तरीके से घुमाते हुए जाना है। इस तरीके से, इस तरीके से घुमाते हुए जाना है। आपको जितना अच्छा फ्लावर चाहिए, जितना बड़ा फ्लावर या इस तरीके से आप कितने भी टाइम इसको डाल सकते हो। एक बार ऊपर से इस तरीके से, एक बार इस फिंगर में इस तरीके से, फिर यहाँ से इसमें इस तरीके से, यहाँ से ऐसे, फिर यहाँ से ऐसे, ऐसे ऐसे, यहाँ से इस तरीके से, इस तरीके से इसको घुमाते हुए जाना है अपने फिंगर में। और ये, ये फ्लावर बनाना बहुत इजी तरीका है, इससे इजी तरीका आपको कोई भी नहीं मिलेगा। इस तरीके से आपको कितने भी राउंड घुमा लो, जितना अच्छा फ्लावर बनेगा, जितना अच्छा मोटा बनाओगे उतना अच्छा फ्लावर मिलेगा। अब मैंने ये इतना मोटा बना दिया है। अब मैं इसको यहाँ से कैंची से कट कर दूँगी और एक छोटा सा पीस इसमें से ये लूँगी धागे का इस तरीके से, और इसको इस तरीके से इसमें इस तरीके से इन इसको इसमें गांठ लगा दूंगी धागे से, इस तरीके से, इस तरीके से इसको अपने फिंगर से, फिंगर से ऐसे दोनों हटाऊंगी और नीचे रखने के बाद इस तरीके से दोनों में ऐसे, ये देखिए, ये इस तरीके से मैंने दोनों बीच में सेंटर पे गांठ लगा दी और इस पे मैं दो तीन गांठ लगा दूंगी इस तरीके से। ये हमने इस तरीके से इसमें गांठ लगा दी। अब हम इसको कैंची की मदद से इसके दोनों हिस्सों को काट देंगे। इस तरीके से दोनों हिस्सों को काट दिया हमने। ये इस तरीके से इस साइड से भी हम काट लेंगे इस तरीके से।
ये देखिए, हमने दोनों साइड से काट दिया। इस टाइप से दोनों तरफ़ से हमने ये काट दिया। अब हम इसको क्या करेंगे, ऐसे जो इसके बड़े छोटे भाग हो रहे हैं उसको हम अच्छे से इसके सीजर की कैंची की मदद से इसको इस तरीके से लेके अपने फिंगर के अंदर इसको इस तरीके से बराबर काट देंगे। इस तरीके से। देखो, इस तरीके से कुछ इस टाइप का ये फ्लावर बन के आएगा। इस टाइप का फ्लावर बन के आएगा। फ्रेंड, आपको भी ये इस तरीके से फ्लावर आपको भी बनाना सीखना है तो आप मेरे चैनल में आ सक मैं वीडियो देख के सीख सकते हो। फ्रेंड, आपको मेरी ये फ्लावर की वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you friend.